हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
झारखंड विधानसभा की कार्रवाई अनिश्चित काल के लिए स्थगित, विपक्ष ने किया बहिष्कार। झारखंड विधानसभा की कार्रवाई अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई है। जमीन घोटाला मामले में हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद चंपई सोरेन के नेतृत्व में बनी नई सरकार के फ्लोर टेस्ट के लिए आहूत दो दिवसीय विशेष सत्र में सत्ता और विपक्ष के बीच जमकर बहस हुई। दोनों पक्षों ने राज्यपाल के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव में भाग लिया और एक दूसरे पर लोकतंत्र की हत्या करने के आरोप लगाए। विपक्ष के बहिष्कार के बीच संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि आपने हम पर विश्वास किया है, हम आपको निराश नहीं करेंगे। आलमगीर आलम ने यह भी कहा है कि हेमंत सोरेन के कार्यों को चंपई सोरेन के नेतृत्व में बनी सरकार आगे बढ़ाएगी। उन्होंने सरकार की उपलब्धियां भी गिनाई। उन्होंने कहा कि झारखंड राज्य का गठन भाजपा ने नहीं किया। अगर राज्य सरकार प्रस्ताव नहीं भेजती तो अलग झारखंड नहीं बनता। इसके लिए हमारे 11 मंत्रियों ने इस्तीफा दिया था। बिहार में हम गठबंधन की सरकार में थे, अलग राज्य के गठन में हमारा सबसे बड़ा योगदान था। झारखंड में फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, 11 फरवरी से फिर होगी बारिश। झारखंड में एक बार फिर से मौसम में बदलाव होने वाला है। 11 और 12 फरवरी को राज्य में फिर से हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। बारिश पश्चिमी विक्षोभ के असर से होगी। 11 फरवरी को राज्य के पश्चिमी हिस्से में बारिश की संभावना है। इसमें पलामू, गढ़वा, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, कोडरमा जिले शामिल हैं। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि 12 फरवरी को पश्चिमी हिस्से के साथ ही मध्य भाग में भी बारिश की संभावना है, जिसमें खूंटी, रांची, रामगढ़, हजारीबाग, गुमला जिला शामिल हैं। इन जिलों में 11 और 12 फरवरी को गर्जन की भी संभावना व्यक्त की गई है। 7 से 10 फरवरी तक राज्य भर में आंशिक जो है बादल का असर देखा जाएगा। बादल छाए रहने के कारण न्यूनतम तापमान में वृद्धि दर्ज की जाएगी, जो 3 डिग्री तक की होगी, लेकिन 3 दिनों के बाद तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी, जो 2 डिग्री तक होगी। हेमंत सोरेन के अधूरे काम निपटाएंगे चंपई सोरेन, फाइलें तैयार। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा जो सरकारी काम अधूरे छोड़े गए हैं, उन कार्यों को पूरा करने के लिए नए सिरे से फाइलों को नए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के पास भेजा जाएगा। लंबित ट्रांसफर पोस्टिंग, प्रमोशन की संचिका बढ़ाने की तैयारी चल रही है। वहीं भवन, रोड सहित अन्य विकास कार्यों की योजना की स्वीकृति के लिए भी फाइलें बढ़नी शुरू हो गई है। बजट प्रारूप पर भी समीक्षा तेज हो गई है। मंत्रिमंडल विस्तार बाद तुरंत कैबिनेट भी होगा, जिसमें नई सरकार कई जो है निर्णय ले सकती है। जो अधिकारी लंबे समय से प्रमोशन का इंतजार कर रहे थे, उनका भी इंतजार खत्म होने वाला है। बाबूलाल मरांडी का दावा, काली कमाई को इन्वेस्ट करने के लिए बरियातू में हेमंत ने ली जमीन। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने पूर्व सीएम हेमंत सोरेन पर जमीन लूट में शामिल होने के गंभीर आरोप लगाए। प्रदेश कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक वीडियो जारी करते हुए कहा कि इस वीडियो में दिख रहा व्यक्ति संतोष मुंडा है। बरियातों में जिस जमीन की हेमंत सोरेन की ओर से बाउंड्री कराई गई है, यह उसकी चौकीदारी करते हैं, वहीं रहते हैं। हेमंत अभी जमीन घोटाले में ED की कस्टडी में हैं। सोमवार को विधानसभा में फ्लोर टेस्ट के दौरान कहा था कि उनके नाम पर कोई जमीन संबंधित कोई प्रॉपर्टी हो तो वे राजनीति से संन्यास ले लेंगे। आठ एकड़ से अधिक जमीन लूट में शामिल हेमंत की यह भाषा चोरी और सीना जोरी वाली है। इसके साथ ही बाबूलाल ने जेएसएससी एग्जाम के पेपर लीक मामले में इसके चेयरमैन के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की मांग चंपई सोरेन सरकार से की है। मौके पर प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव, मीडिया प्रभारी शिवपूजन पाठक भी उपस्थित थे। जेएसएससी सीजीएल प्रश्न पत्र लीक मामले में एसआईटी का गठन। झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 प्रश्न पत्र लीक मामले में राज्य सरकार द्वारा एसआईटी का गठन किया गया है। इस कार्य के लिए संजीव कुमार बेसरा पुलिस उपाधीक्षक सदर रांची टीम का नेतृत्व करेंगे। एसआईटी में चार पुलिस निरीक्षक समेत अन्य पुलिसकर्मी शामिल हैं। इससे संबंधित आदेश वरीय आरक्षी अधीक्षक द्वारा जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि जेएसएससी सीजीएल 28 जनवरी 2024 को निर्धारित था, लेकिन परीक्षा संचालन के पूर्व ही प्रश्न पत्र लीक हो गया था। इस घटना के बाद तत्कालीन पुलिस उपाधीक्षक सदर के नेतृत्व में स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया गया था, लेकिन अनुसंधानकर्ता सह पुलिस उपाधीक्षक सदर रांची का इस जिला से स्थानांतरण रूटीन प्रक्रिया के तहत हो गया है। इसलिए संजीव कुमार बेसरा पुलिस उपाधीक्षक सदर रांची को इस कांड के अग्रतर अनुसंधान के लिए अनुसंधानकर्ता के रूप में नामित किया गया है। एसआईटी को उपरोक्त प्रश्न पत्र लीक किए जाने के मामले में संलिप्त जो है अभियुक्तों की जल्द शिनाख्त कर गिरफ्तारी का आदेश दिया गया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। देवेंद्र महतो को पेपर लीक गिरोह ने छुआ तो होगा उग्र आंदोलन, बाबूलाल से मिलकर बोला यूनियन। बीजेपी नेता बाबूलाल मरांडी से मिलकर झारखंड स्टेट स्टूडेंट्स यूनियन ने कहा है कि देवेंद्र महतो को पेपर लीक गिरोह ने छुआ तो उग्र आंदोलन होगा। बता दें कि जेएसएससी सीजीएल पेपर लीक का मामला अब तुल पकड़ता जा रहा है। कहा जा रहा है कि पेपर लीक गिरोह की ओर से आंदोलनकारी देवेंद्र महतो को धमकी मिली है। इस धमकी के खिलाफ मंगलवार को झारखंड स्टेट स्टूडेंट्स यूनियन के सदस्यों ने बाबूलाल मरांडी, सत्ता पक्ष के बगोदर विधायक विनोद सिंह, सिमरिया विधायक किशुन दास से मुलाकात की और उनको ज्ञापन सौंपा। इस बात की जानकारी योगेंद्र चंद्र भारती, रविंद्र कुमार महतो और चंदन कुमार ने दी। बताया कि झारखंड की विडंबना है कि पेपर लीक महाघोटाला को उजागर करने वाले देवेंद्र नाथ महतो को जान से मारने की धमकी मिल रही है। कहा, अभी तक सरकार द्वारा देवेंद्र नाथ महतो की सुरक्षा को लेकर कोई कदम नहीं उठाया गया है। कहा है कि जेएसएससी कार्यालय में हुए तोड़फोड़ मामले की जांच एसआईटी करेगी। उनको भरोसा है कि इस जांच से झारखंड के गरीब आदिवासी मूलवासी छात्रों को भी न्याय मिलेगा।
विनोद सिंह से पूछताछ खत्म, अमीन से भी जवाब तलब। रांची जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में मंगलवार को विनोद कुमार सिंह और निजी अमीन से ED की पूछताछ खत्म हो गई। गौरतलब है कि ED ने मंगलवार को जमीन घोटाला केस के सिलसिले में पूछताछ के लिए पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबी विनोद सिंह, जमीन के मापी करने वाले प्राइवेट अमीन और बड़गाई अंचल के राजस्व उप निरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद को पूछताछ के लिए दस्तावेजों के साथ तलब किया था। सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक भानु प्रताप प्रसाद और हेमंत सोरेन को आमने सामने बैठाकर पूछताछ की गई। गौरतलब है कि सीआई भानु प्रताप प्रसाद को मंगलवार को ED के अधिकारी होटवार जेल से लेकर जोनल ऑफिस पहुंचे थे। यहां पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहले से ही ED की रिमांड पर है। दो फरवरी को विशेष पीएमएलए कोर्ट ने ED को उनकी पाँच दिन की रिमांड सौंपी थी। बता दें कि बड़गाई अंचल के प्राइवेट अमीन जो है संसेंद्र महतो को भी जो है समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया गया था। विनोद सिंह और अमीन से पूछताछ खत्म हो गई। झारखंड कांग्रेस ने की चुनाव कमेटी की घोषणा, तैंतीस नेताओं को मिली जगह, ये बड़े नाम शामिल। लोकसभा चुनाव को लेकर झारखंड कांग्रेस ने कमेटी की घोषणा कर दी है। कमेटी में कुल तैंतीस नेताओं को जगह मिली है, जिसमें कई बड़े नाम शामिल हैं। इसमें प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, मंत्री आलमगीर आलम, रामेश्वर उरांव, सुबोध कांत सहाय, बंधु तिर्की, दीपिका पांडे सिंह समेत कई लोग शामिल हैं। गौरतलब है कि लोकसभा चुनाव में अब कुछ वक्त का ही समय बचा है। ऐसे में अब सभी दल युद्ध स्तर पर तैयारी में जुटेंगे, जिसकी तैयारी झारखंड कांग्रेस ने शुरू कर दी है। निर्भया फंड का राज्य सरकार नहीं ले रहा लाभ, केंद्र ने दिए हैं बहत्तर सौ बारह करोड़ रुपए, झारखंड सरकार ने नहीं भेजा कोई बड़ा प्रस्ताव। केंद्र सरकार की ओर से निर्भया फंड के लिए चालू वित्त वर्ष में बहत्तर सौ बारह दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए जारी किए गए, लेकिन इस पैसे का उपयोग जिन कामों के लिए किया जाना है उसके लिए राज्य सरकार की ओर से कोई बड़ा प्रस्ताव नहीं भेजा गया है। यही वजह है कि झारखंड में ऐसी कोई बड़ी परियोजना नहीं आ पाई। राज्य सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। लोकसभा में रांची के सांसद संजय सेठ की ओर से पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी उक्त जानकारी दी। उन्होंने बताया कि निर्भया फंड का उपयोग मुख्य रूप से महिलाओं और लड़कियों की सुरक्षा के उद्देश्य से किया जाता है। इस फंड की रूपरेखा के अनुसार सुरक्षा संरक्षण संबंधित परियोजना, मौजूद बुनियादी ढांचे का उच्चतम उपयोग, रियल टाइम पहल का प्रावधान, महिलाओं की सुरक्षा के लिए सीसीटीवी, साक्ष्य की घटनाओं की रिकॉर्डिंग को दुरुस्त करने का काम किए जाते हैं। वायुसेना पद के आवेदन की तिथि बढ़ी। वायु सैनिकों के चयन और नामांकन के लिए पंजीकरण की तिथि बढ़ी है। अब 11 फरवरी तक आवेदन का मौका। एयरमैन चयन केंद्र बिहार और झारखंड राज्य से भारतीय वायुसेना में वायु सैनिकों के चयन और नामांकन के लिए आवेदन निकाला है। अब इस आवेदन की तारीख को बढ़ा दिया गया है। जानकारी के मुताबिक पुरुष और महिला उम्मीदवारों का ऑनलाइन पंजीकरण हो रहा है। पूर्व में जारी नोटिफिकेशन के अनुसार 17 जनवरी से 6 फरवरी 2024 तक आवेदन करना था, अब इसे बढ़ा दिया गया है। ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि अब 6 फरवरी से बढ़ाकर अब 11 फरवरी 2024 कर दिया गया है। इच्छुक उम्मीदवार अपना ऑनलाइन पंजीकरण Agnipath Yuva dot C D A C dot I N पर जो है कर सकेंगे। वही ऑनलाइन पंजीकरण करने के पश्चात ऑनलाइन परीक्षा 17 मार्च 2024 को आयोजित की जाएगी। भारतीय वायुसेना में वायु सैनिकों के चयन और नामांकन के लिए अग्निवीर वायु के तहत इकाई के जो है कमांडिंग ऑफिसर और कर्मचारी द्वारा 12 जनवरी 2024 से 23 जनवरी 2024 तक स्कूलों और कॉलेजों के लिए जागरूकता और प्रेरणा सत्र आयोजित करने के लिए जिले का दौरा भी किया गया। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के प्रेस सलाहकार बने धर्मेंद्र गोस्वामी। सीएम चंपई सोरेन के प्रेस सलाहकार के रूप में धर्मेंद्र गोस्वामी को नियुक्त किया गया है। ये सरायकेला खरसावां जिले के आदित्यपुर के श्रीनाथ विश्वविद्यालय के नज़दीक मांझी टोला के रहने वाले हैं। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। अधिसूचना में कहा गया है कि यह पद गैर संवर्गीय होगा। पदधारक का जो है कार्यकाल मुख्यमंत्री की इच्छा अथवा मुख्यमंत्री के जो है कार्यकाल तक जो है सीमित रहेगा। चंपई सोरेन सीएम बनने के बाद पहली बार पहुंचे सरायकेला, बोले लोगों के जीवन में लाएंगे बदलाव, दिलाएंगे हक। झारखंड की बागडोर संभालने के बाद मंगलवार की शाम मुख्यमंत्री चंपई सोरेन पहली बार सरायकेला पहुंचे। सरायकेला पहुंचने पर सबसे पहले स्थानीय बिरसा चौक पर कार्यकर्ताओं ने गर्मजोशी से उनका स्वागत किया। सीएम चंपई सोरेन ने कहा कि हेमंत सोरेन द्वारा शुरू की गई योजनाओं को गति देकर झारखंड वासियों के जीवन स्तर में बदलाव लाने का प्रयास किया जाएगा। सीएम चंपई सोरेन ने कहा है कि सरकार यहाँ के सभी वर्ग के लोगों को हक अधिकार देने का काम करेगी। हमारा प्रयास होगा कि राज्यवासियों के जीवन स्तर में सकारात्मक बदलाव ला सके। इस मौके पर जो है एसडीओ पारुल सिंह, विधायक प्रतिनिधि सानंद कुमार आचार्य के अलावा पदाधिकारी व कार्यकर्ता उपस्थित थे। नकाबपोश बाइक सवार ने टंडवा में लेवी की मांग करते हुए की फायरिंग, टीपीसी का पर्चा छोड़ा। चतरा जिले की टंडवा थाना क्षेत्र में चार नकाबपोश ने उतराठी गांव में लेवी की मांग करते हुए फायरिंग की घटना को अंजाम दिया है। वहीं मौके पर टीपीसी का पर्चा भी छोड़ा है। हालांकि इस घटना में किसी का नुकसान नहीं हुआ है। जानकारी के अनुसार टंडवा थाना क्षेत्र में मंगलवार शाम को टीपीसी के बाइक सवार चार नकाबपोश दो बाइक पर सवार होकर पहुंचे। उतराठी गांव में चल रहे सड़क निर्माण कार्य को बाधित करते हुए दो से चार राउंड फायरिंग की और ठेकेदार से लेवी की मांग की। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच मामले की छानबीन में जुट गई है। घटना को किसने अंजाम दिया है, फिलहाल पुलिस जांच कर रही है। आशंका है कि टीपीसी के नाम पर अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया हो। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई, कोर्ट ने दिया ED को यह निर्देश। झारखंड हाईकोर्ट ने प्रदेश के पूर्व CM hemant soren की ओर से दायर क्रिमिनल रीट याचिका और आईए याचिका पर सुनवाई की। Acting chief justice S Chandrashekhar व जस्टिस अरुण कुमार राय की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की। हेमंत सोरेन का पक्ष सुनने के बाद खंडपीठ ने ED को 9 फरवरी तक मामले में जवाब दायर करने का निर्देश दिया है। कोर्ट अब इस मामले में 12 फरवरी को सुनवाई करेगा। बता दें कि हेमंत सोरेन की ओर से पेश जो है सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा।
राजभवन उद्यान की खूबसूरती देखने पहले दिन पहुंचे चौंतीस सौ उनहत्तर लोग। 12 फरवरी तक आम लोगों की है फ्री एंट्री। राजभवन उद्यान आम लोगों के लिए मंगलवार से खुल गया है। पहले दिन चौंतीस सौ उनहत्तर लोगों ने राजभवन उद्यान का भ्रमण किया। हर वर्ग के लोगों ने उद्यान की खूबसूरती का आनंद लिया। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन के निर्देश पर राजभवन उद्यान आम नागरिकों के भ्रमण के लिए 6 फरवरी से 12 फरवरी 2024 तक खोला गया है। सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक राजभवन उद्यान में घूम सकते हैं। राजभवन के गेट नंबर 2 से सुरक्षा जांच के बाद दोपहर 1 बजे तक प्रवेश कर सकते हैं। आम लोगों के लिए फ्री एंट्री है। राजभवन उद्यान में 400 किस्म के 17,000 से अधिक गुलाब हैं। विदेशों से मंगाए गए फूल सहित भारत पाकिस्तान युद्ध में उपयोग में लाए गए टैंक, बड़ा चरखा, शहीद स्थल आदि आकर्षण का केंद्र हैं। इस उद्यान में 400 किस्म के 17,000 से अधिक फूल हैं। परिसर में कृत्रिम जो है ऑक्टोपस, पहाड़, झरने और दीवारों पर बने सोहराय पेंटिंग्स आकर्षण का केंद्र हैं। बच्चों के खेलने के लिए चिल्ड्रन पार्क भी है। परिसर में मौसमी फूलों की भरमार है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से गोमिया विधायक ने की मुलाकात। गोमिया विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो ने झारखंड के नए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से मंगलवार को मुलाकात कर बधाई देते हुए गोमिया विधानसभा के क्षेत्र की समस्याओं से अवगत कराया और पत्र के माध्यम से बताया गया है कि गझंडी से हुरलुंगा भाया चतरोचट्टी पथ एवं रजरप्पा से ललपनिया भाया बड़की पुनू पथ निर्माण योजना की स्वीकृति, साथ ही बेरमो अनुमंडल को जिला बनाने के लिए ध्यान आकर्षित करवाते हुए चतरोचट्टी, खेरा चातर एवं जो है महुआटांड़ को प्रखंड बनाने की बात कही। साथ ही विधायक ने गोमिया विधानसभा की अन्य कई समस्याओं से उन्हें अवगत कराया, जिस पर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने सकारात्मक कार्रवाई करने की बात कही। इस मौके पर रामगढ़ विधायक सुनीता चौधरी भी मौजूद थी। जेएसएससी सीजीएल पेपर लीक की एसआईटी जांच के आदेश का आजसू पार्टी ने किया स्वागत। आजसू पार्टी अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने जेएसएससी द्वारा आयोजित झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में हुए प्रश्न पत्र लीक मामले की जांच और दोषियों पर कार्रवाई की मांग की थी। मंगलवार को उनकी मांग को राज्य सरकार ने मानते हुए इस मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन किया है। सोमवार को विधानसभा में सुदेश महतो ने यह मामला उठाया था। चंपई सोरेन सरकार ने जेएसएससी सीजीएल परीक्षा गड़बड़ी मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित की है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से जुड़ी समस्या को लेकर रक्षा मंत्री से मिले संजय सेठ। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के विस्तारीकरण के मुद्दे को लेकर आ रही समस्या के समाधान के लिए सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से मंगलवार को मुलाकात की। सांसद ने केंद्रीय रक्षा मंत्री को बताया कि रांची एयरपोर्ट का विस्तारीकरण होना है, इसके लिए रांची एयरपोर्ट के पास अपनी जमीन है। वर्ष 2007-8 में लगभग 123 एकड़ जमीन का म्यूटेशन एयरपोर्ट के नाम से किया हुआ है। वर्तमान समय में इस जमीन को भारतीय सेना भी अपने रिकॉर्ड की जमीन बता रही है। सांसद ने केंद्रीय मंत्री से आग्रह किया है कि यह दो मंत्रालयों के बीच का मामला है, इस मामले में आपके हस्तक्षेप की आवश्यकता है। सांसद ने केंद्रीय मंत्री से इस मामले के समाधान का अनुरोध किया है ताकि एयरपोर्ट का समुचित विकास हो सके। यह जानकारी सांसद ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर दी है।
साइबर पुलिस ने छह अपराधियों को रंगे हाथ किया गिरफ्तार। जामताड़ा की साइबर पुलिस ने जामताड़ा और करमाटांड़ थाना क्षेत्र से छह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस को यह कामयाबी गुप्त सूचना के आधार पर मिली है। खबर है कि सभी अपराधियों को रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। मंगलवार को साइबर थाना परिसर में प्रेस वार्ता का आयोजन कर पुलिस अधीक्षक अनिमेश नैथानी ने यह जानकारी दी है। गिरफ्तार किए गए अपराधियों में सकीम अंसारी, तैयब अंसारी, अख्तर अंसारी, अनवर अंसारी, जमशेद मियां और मंसूर अंसारी के नाम हैं। ये सभी अपराधी जामताड़ा और करमाटांड़ के आसपास के रहने वाले बताए जाते हैं। बताया जाता है कि अपराधियों के पास से 18 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन, 40 फर्जी सिम कार्ड, एक एटीएम कार्ड और दो मोबाइल और दो मोटरसाइकिल जब्त किए गए हैं। एसपी ने बताया है कि ये लोग फ़ोन पर कैशबैक आने के नाम पर लोगों को क्यूआर कोड भेजा करते थे। इसी माध्यम से उन्हें झांसे में लेकर ठगी करते थे। इसके अलावा जो है कस्टमर केयर के प्रतिनिधि बनकर ATM, debit card, credit card update करने के नाम पर ठगी किया करते थे। राज्य में नहीं थी कोई सरकार, फिर कैसे हुआ 24 डॉक्टरों का तबादला? सरयू राय। पूर्वी जमशेदपुर से निर्दलीय विधायक सरयू राय ने पूर्व स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की कार्यशैली और मंशा पर गंभीर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि 31 जनवरी को तत्कालीन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी और इस्तीफे के बाद कैबिनेट भंग हो गई थी। दो फरवरी को चंपई सोरेन ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और इस दौरान तीन दिनों तक प्रदेश में कोई सरकार नहीं थी। फिर भी स्वास्थ्य विभाग ने 24 डॉक्टरों का तबादला कर दिया गया। उन्होंने अपनी जो आशंकाओं को व्यक्त करते हुए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को चिट्ठी लिखी है और डॉक्टरों के तबादले से संबंधित अधिसूचना की जांच कराने की मांग की है। सरयू राय ने कहा है कि यदि आशंकाएं सही साबित होती है तो इसे भ्रष्ट आचरण कहा जाएगा। रांची के मांडर पुलिस ने जलाकर मारी गई युवती हत्याकांड का खुलासा किया है। प्रेमिका की शादी कहीं और तय होने से नाराज प्रेमी ने ही दिया था खौफनाक अंजाम। राजधानी रांची के मांडर थाना पुलिस ने युवती की खौफनाक हत्याकांड का खुलासा करते हुए हत्यारे प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी अपनी प्रेमी की शादी कहीं और तय होने की वजह से घटना को अंजाम दिया था। पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर जब सख्ती से पूछताछ की तो आरोपियों ने हत्या की पूरी वारदात को कबूल कर ली। आरोपी अविनाश कुमार चानो थाना क्षेत्र का रहने वाला है। आरोपी की निशानदेही पर पुलिस घटना में प्रयुक्त बाइक, आरोपी का खून लगा कपड़ा, हत्या में प्रयुक्त रबर का पाइप, युवती का जला कपड़ा, रंगोली जो है स्वीट्स और बेकर्स लिखा थैला और बॉक्स, युवती का बैग सहित अन्य सामान बरामद किया है। पुलिस के अनुसार तीन फरवरी को सूचना मिली थी कि हाथमा के जंगल में एक युवती का शरीर जल रहा है। सूचना पर खलारी डीएसपी के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। गठित टीम त्वरित कार्रवाई करते हुए घटनास्थल पर पहुंचकर युवती के जल रहे शरीर को बुझाकर तत्काल अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टर द्वारा युवती को मृत घोषित कर दिया गया। पुलिस टीम को घटनास्थल से रबर का पाइप, युवती का जला हुआ कपड़ा एवं रंगोली स्वीट्स लिखा हुआ थैला का कुछ हिस्सा, रंगोली बेकर्स लिखा हुआ कूट का बना जो केक बॉक्स एवं माचिस का डब्बा बरामद किया गया। अनुसंधान के क्रम में तकनीकी सहयोग एवं गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस टीम जो है अवनीश कुमार को गिरफ्तार किया। आरोपी घटना में अपनी संलिप्तता स्वीकार करते हुए बताया है कि इनका युवती के साथ तीन वर्ष से प्रेम प्रसंग चल रहा था। इसी बीच परिजन युवती की शादी किसी दूसरी जगह तय किया, जिससे दुख होकर साजिश के तहत युवती को हाथमा के जंगल ले जाया गया और गला दबाकर हत्या कर दिया गया। साक्ष्य मिटाने के उद्देश्य से शव पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दिया गया। विधायक सुखराम उरांव के बेटे बहू को आशीर्वाद देने पहुंचे सीएम चंपई सोरेन। पूर्व मंत्री विधायक भी रहे साथ। चक्रधरपुर विधायक सुखराम उरांव के ज्येष्ठ पुत्र सन्नी उरांव व पुत्र वधू को आशीर्वाद देने के लिए मंगलवार को चक्रधरपुर स्थित उनके आवास में राज्य के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन पहुंचे। मुख्यमंत्री के साथ राज्य के कई जो है पूर्व मंत्री, विधायक समेत विभिन्न समाज के लोग भी इस समारोह में पहुंचे, जहां सभी ने नवविवाहित दंपति को आशीर्वाद दिया। मुख्यमंत्री सड़क मार्ग से चक्रधरपुर जो है विधायक सुखराम उरांव के जो है बरमालीपुर आवास कार्यक्रम स्थल पर पहुंचे, वहां उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके पश्चात मुख्यमंत्री चंपई सोरेन विवाह समारोह में पहुंचे, जहां उन्होंने नव दंपति को आशीर्वाद दिया। इस मौके पर चक्रधरपुर विधायक सुखराम उरांव के पुत्र सन्नी उरांव व पुत्र वधु उमा उरांव को मुख्यमंत्री ने फूलों का गुलदस्ता देकर आशीर्वाद दिया। बाल कैदियों को दी जा रही फिजिकल ट्रेनिंग। धनबाद बाल सुधार गृह में सेना दे रही प्रशिक्षण। नोडल अधिकारी बोले, बहाली के दौरान मिलेगा लाभ। धनबाद के बरमसिया स्थित बाल सुधार गृह के बाल बंदियों को अग्निपथ योजना के तहत सेना में भर्ती के लिए ट्रेनिंग शुरू की गई है। इस संबंध में बाल सुधार गृह के नोडल अफसर कर्नल जे के सिंह ने बताया है कि इस ट्रेनिंग का लाभ बाल कैदियों को मिलेगा। उनके पास फिजिकल ट्रेनिंग होगी तो बहाली के दौरान उन्हें चयन प्रक्रिया में बहुत अधिक मेहनत करने की जरूरत नहीं होगी। बाल कैदियों को इसी प्लानिंग के तहत ट्रेनिंग दी जा रही है। पुरानी रंजिश को लेकर खूनी संघर्ष, डायन बिसाही के आरोप में दो भाइयों को मारा तीर, गंभीर रूप से जख्मी, चल रहा इलाज। गिरिडीह मुफस्सिल थाना क्षेत्र के सलैया पहरी गांव में पुरानी रंजिश को लेकर खूनी संघर्ष हो गया है। इस घटना में तीर के हमले से दो लोग घायल हो गए हैं। घायल दोनों भाई हैं, जिनका सदर अस्पताल में इलाज चल रहा है। तीर से हमला करने का आरोप पड़ोसियों पर लगा है। इस घटना में लेखराज पंडित और उसके भाई बजरंग बजरंगी पंडित घायल हो गए हैं। घटना के संबंध में बताया जाता है कि मंगलवार की सुबह लेखराज पंडित शौच के लिए तालाब की तरफ जा रहा था। इसी दौरान पड़ोसियों ने उनके साथ मारपीट करना शुरू कर दिया। सूचना पाकर उसका भाई बजरंगी पंडित भाई के बीच बचाव के लिए पहुंचा, तभी आरोपियों ने तीर से हमला कर दिया, जिससे दोनों भाई घायल हो गए। दोनों को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जाता है कि डायन बिसाही का आरोप लगाकर पुरानी रंजिश के कारण यह घटना घटी है। ओबीसी की इतनी बड़ी आबादी के बावजूद झारखंड सरकार में सिर्फ एक मंत्री पद, सुदेश महतो। आजसू सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो ने राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर कहा है कि राहुल गांधी की कथनी और झारखंड सरकार की करनी में बहुत फर्क है। ऐसी कौन सी मजबूरी है कि राहुल गांधी को अपनी विचारधारा के विपरीत जाकर झारखंड में सरकार चलानी पड़ रही है। देश के बड़े नेताओं में शुमार कांग्रेस सांसद राहुल गांधी पिछले चार दिनों से झारखंड दौरे पर हैं। इस दौरान झारखंड में चौक चौराहों पर खड़े झारखंडियों का उन्होंने हाथ हिलाकर अभिनंदन तक नहीं किया। या मान लिया जाए कि वह यात्रा के दौरान थक चुके हैं या उन्हें झारखंडियों से नफरत है। सुदेश ने आगे कहा है कि ओबीसी की इतनी बड़ी आबादी होने के बावजूद झारखंड सरकार में सिर्फ एक मंत्री पद है।
कहा, जिस दलित की दुहाई दे रहे हैं वहां से एक भी दलित मंत्री नहीं है। कहा कि पिछड़े दलितों को न्याय दिलाने की मुहिम पर निकले राहुल गांधी को यह भी बताना चाहिए कि आज झारखंड में एसटी कोटे के कितने मंत्री हैं, उनके मंत्रिमंडल में कितना प्रतिनिधित्व है। राहुल गांधी को क्या इसकी जानकारी है कि झारखंड में सरकार ट्रिपल टेस्ट करने से पीछे हट रही है? ट्रिपल टेस्ट न करने की वजह से राज्य में एक लाख से अधिक पंचायत के आरक्षित पद पर से पिछड़ों का अधिकार खत्म हो गया है। राहुल गांधी को बताना चाहिए कि झारखंड सरकार के इस फैसले के लिए कौन जिम्मेदार है। कांग्रेस की तीन पीढ़ियों ने आदिवासियों का शोषण किया, माफी मांगे राहुल, बोले बाबूलाल मरांडी। राहुल गांधी ने न्याय यात्रा के सिलसिले में सोमवार को रांची के शहीद मैदान में जनसभा को संबोधित किया। यहां उन्होंने बीजेपी और केंद्र सरकार पर आदिवासियों का अपमान करने का आरोप लगाया था। राहुल गांधी के आरोपों पर अब प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने पलटवार किया है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि कांग्रेस की तीन पीढ़ियों ने आदिवासी समाज की उपेक्षा की और शोषण का दंश दिया। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी को इस बात के लिए झारखंड के आदिवासी समाज से माफी मांगनी चाहिए। बता दें कि सोमवार को राहुल गांधी ने रांची में कहा था कि 2014 के बाद से किसी भी सरकारी, गैर सरकारी या कॉरपोरेट सेक्टर में आदिवासियों का प्रतिनिधित्व नहीं है। आदिवासी समाज का अपमान किया जा रहा है। झारखंड के रायला ने अंगदान कर दो लोगों को दिया नया जीवन। साहिबगंज के सुदूर इलाके के रहने वाले रायला सोरेन ने अंगदान करके गोवा में दो लोगों को जीवन दान दिया है। गोवा में टैक्सी चलाने वाले रायला 40 वर्षीय को गिरने से सिर में लगी गंभीर चोट के बाद चिकित्सकों ने ब्रेन डेड घोषित कर दिया था। इसके बाद उसके परिजनों को बुलाकर उनकी दोनों किडनी दो जरूरतमंद मरीजों को प्रत्यारोपित कर दी गई। इससे पहले गोवा में रायला के भाई ने अंग प्रत्यारोपण पर सहमति जताई। बरहेट में रह रहे उसके परिवार को भी इसकी जानकारी दी गई। इसके बाद एक 26 और दूसरे 36 वर्षीय मरीज को किडनी प्रत्यारोपित की गई। राहुल बोले, ममता बनर्जी अब भी गठबंधन का हिस्सा, सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत चल रही है। देश में सबसे बड़ा मुद्दा अन्याय। कांग्रेस ने नेता राहुल गांधी ने कहा है कि ममता बनर्जी अब भी इंडिया गठबंधन ब्लॉक का हिस्सा है। गठबंधन में शामिल दलों के साथ सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत चल रही है। पिछले हफ्ते ममता ने बंगाल में लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने की घोषणा की थी। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के पच्चीसवें दिन राहुल मंगलवार को झारखंड के गुमला जिले में थे। उन्होंने बसिया में मीडिया से बातचीत में कहा है कि बिहार में इंडिया गठबंधन मिलकर चुनाव लड़ेगा। नीतीश कुमार गठबंधन को छोड़कर गए हैं, वो बीजेपी के साथ क्यों गए हैं वे आप समझ सकते हैं। हथियार के साथ कुख्यात अपराधी गिरफ्तार, बड़ी घटना को अंजाम देने की थी तैयारी, पुलिस ने मारा छापा, देसी कट्टा सहित छह जिंदा कारतूस बरामद। गिरिडीह पुलिस ने लूटपाट की घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे एक कुख्यात अपराधी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधी के पास से पुलिस ने एक देसी कट्टा सहित छह जिंदा कारतूस को भी बरामद किया है। गिरफ्तार अपराधी गिरिडीह जिला के ताराटांड़ थाना क्षेत्र निवासी शहादत अंसारी है। पुलिस ने उसे बीती रात को छापेमारी कर गिरफ्तार किया है। इसकी जानकारी गिरिडीह एसपी दीपक शर्मा ने प्रेस वार्ता कर दी है। पुलिस को सूचना मिली थी कि ताराटांड़ इलाके में कुछ अपराधी बड़ी घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं, जिसके बाद सदर एसडीपीओ विनोद रवानी और ताराटांड़ थाना प्रभारी को अपराधियों की गिरफ्तारी करने का निर्देश दिया गया, जिसके बाद देर रात को पुलिस ने छापेमारी कर ताराटांड़ थाना क्षेत्र से शहादत अंसारी को गिरफ्तार कर लिया गया। उसके पास से एक देसी कट्टा और छह जिंदा कारतूस बरामद किया गया है।